नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आज हमारे बीच रक्षा विशेषज्ञ डी रघुनंदन मौजूद हैं। अभी हाल ही में भारत और फ़्रांस के बीच में साइन हुए राफेल डील पे हम चर्चा करेंगे। हेलो रघु, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। ये जो डील साइन हुई है, समझौता साइन हुआ है भारत और फ़्रांस के बीच में राफेल प्लेन्स लेने का, इसको लागू किस तरीके से किया गया है? क्योंकि अगर मनोहर पारिकर की बातों को देखा जाए तो उन्होंने कहा था कि ये जो 126 एयरक्राफ्ट का समझौता है वो यूपीए टू के समय लागू किया, मतलब उस पर साइन किया गया था। तो इतनी हड़बड़ी में अचानक 126 की जगह उससे लगभग वन एक चौथाई प्लेन को खरीदा जा रहा है।
आ, मेरा तो ये मानना है कि पहली बात एक स्पष्टीकरण की ज़रूरत है। अभी तक डील पे हस्ताक्षर नहीं हुए क्योंकि अभी भी जो कीमत है इन लड़ाकू विमानों पे उस पे अभी भी बहस चल रही है इंडिया और फ़्रांस के बीच और उसके बारे में हम ज़रूर बात करेंगे।
नहीं हुए हैं।
ये 126 से लेके 36 तक जो रिड्यूस करके जो ऑर्डर हम प्लेस करने जा रहे हैं, मुझे लगता है कि इसमें काफ़ी दिक्कत है। और हमारे रक्षा मंत्री का जो कहना है कि ये पिछली सरकार ने गलती से ये किया है, ठीक से सोचा नहीं था, इसको मैं नहीं समझ पा रहा हूँ कि ये किस आधार पे ये कह रहे हैं, क्योंकि ये फैसला केवल राजनीतिक फैसला नहीं था। प्रधानमंत्री ने बैठते हुए नहीं लिया इस फैसले को। पिछली सरकार में और उससे पिछली सरकार में कई 10-12 साल से एक रक्षा संबंधित जो भी आप खरीदते हैं उसके बारे में भारत ने एक प्रोसीजर कोड बनाया है जो हर दो साल संशोधित होते हुए बन के आ रहा है। उसके तहत भारत ने एक रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल जिसे कहते हैं वो दुनिया भर में फ्लोट किया था। उसके आधार पे कई देशों ने, कई कंपनियों ने अपने लड़ाकू विमान जो है ऑफ़र किए थे। उसमें से चुन के शॉर्टलिस्ट करके दो जहाज़, फ़्रांस का राफ़ाल और यूरो फाइटर जो यूरोपियन यूनियन के चार पाँच देशों ने मिलके जो बनाया है, ये दो ऑफ़र किए थे। उसके बाद एयरफोर्स ने दोनों को उड़ा के अलग अलग कंडीशंस में, रेगिस्तान में, पहाड़ी इलाकों में, ठंड में, गर्मी में, सब ट्रायल करके फिर उन्होंने कहा कि हम राफ़ाल को नंबर वन के स्थान पर देते हैं, उसके प्राइस को भी देखते हुए, सबको देखते हुए। जहाँ तक नंबर का सवाल है, ये एयरफोर्स कई सालों से ये कह रहा है कि आज के दिन जितने हमारे पास लड़ाकू विमान होने चाहिए उससे बहुत कम है। सैंक्शन स्ट्रेंथ जिसे कहते हैं हमारे वायुसेना का, वो चवालीस के आसपास स्क्वाड्रन्स के है। हर स्क्वाड्रन में चौदह से सोलह जहाज़ होते हैं। वहाँ से गिर के हमारे पास आज के दिन में 32 से लेके 34 स्क्वाड्रन के बीच में है। और हमारे जो मिग 21 और मिग 27 के जो विमान हैं वो अगले तीन साल के अंदर उनको भी रिटायर कर दिया जाएगा। आप तो देख ही रहे हैं कि डेली कहीं ना कहीं मिग के क्रैश हो रहे हैं, वो इसी वजह से क्योंकि ये पुराने हो चुके हैं और उस पर आप नौजवान अफसर को भेज रहे हैं ऊपर, उनके लिए भी ख़तरा है और हवाई जहाज़ उस लायक नहीं है।
की खबरें आती रहती हैं।
तो इस हालात में वायुसेना ने कहा था कि हमें कम से कम आठ दस स्क्वाड्रन एयरक्राफ्ट की ज़रूरत है और इसीलिए ये 126 का नंबर तय किया गया है। अगर आज रक्षा मंत्री ने स्वयं ये तय कर लिया कि ये 126 की ज़रूरत नहीं है, 36 से हमारा काम चल जाएगा, ये मेरे को समझ नहीं आया क्योंकि भारतीय वायुसेना ने अपनी राय नहीं बदली है। ना हमारी वायुसेना के जो विमान हैं उनकी संख्या में कोई तब्दीली आई है। तो मेरा, मेरे को ये समझ नहीं आता कि रक्षा मंत्री ने ये किस आधार पे कहा है। जहाँ तक मेरी समझ है वो ये है कि रक्षा मंत्री वित्त मंत्री के कहने पे डर गए जब उन्होंने देखा कि हमें इतने पैसे खर्च करने पड़ रहे हैं और उन्होंने इस ऑर्डर को कम आ, किया है। अब इसका असर हमारे वायुसेना पे, हमारी रक्षा की स्थिति पे क्या पड़ेगा, इसके बारे में अलग से हमें बात करनी पड़ेगी। पर मुझे ये लगता है कि ये अचानक 126 से लेके 36 को करना, हम मेरे ख्याल से 15-20 साल पहले जो भारत में एक माहौल था, एक सिस्टम था ख़रीदने का, जैसे जिसकी मर्ज़ी आई उसने जहाज़ ख़रीद लिए, उसने एक ऑर्डर प्लेस कर दिया राजनीतिक तौर पे या ब्यूरोक्रेट्स के साथ, अफसरों के साथ मिलके कुछ तय करके कर लिया, जिसके आधार पे ही हमारे देश में ये इतना एक रेपुटेशन बन गया है सरकार का कि ये धांधली होती है, इसमें आर्बिट्ररी आपके फैसले लेते हैं, कैसे लिया गया ये फैसला। उसी चेक के चलते हमने इतना एक कॉम्प्लिकेटेड डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर अपनाया और अब मंत्री एकाएक आके इसको अगर बदल दें, मुझे लगता नहीं है कि ये ठीक तरीका है।
रघु, आपने कीमत की भी बात उठाई, अगर इनकी कीमतों को देखा जाए तो ये काफ़ी ऊँची कीमतें हैं। और ये इसमें केवल प्लेन्स आ रहे हैं, पर उनके जो पुर्जे हैं और पुर्जों को यहाँ पे सुधारने के लिए एक जो कारखाना सेटअप करने की बात लगातार की जा रही है, वो वो टेक्नोलॉजी नहीं ट्रांसफ़र हो रही है। तो उस हिसाब से कीमत क्या आपको कुछ ज़्यादा ऊँची नहीं लग रही है?
बिल्कुल लग रही है, क्योंकि जैसे आपने सही कहा, जब 126 विमान की बात हो रही थी उस टाइम कीमत के अंदर ये भी शामिल था कि वो जहाज़ पहले तीस एक जहाज़ हम सीधे ख़रीदेंगे, बाकी के किट आएँगे वो यहाँ पे असेंबल होंगे और धीरे धीरे टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र होगा ताकि पूरे विमान यहीं पे बनेंगे। बनेंगे का मतलब कुछ असेंबली होता है और कुछ जो है रॉ मटेरियल से बनता है। पर हमेशा ये टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र का मकसद ये होना चाहिए, अब हुआ है या नहीं है ये अलग बात है, होना ये चाहिए कि आपने एक बार ख़रीदा, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करवाया और उस टेक्नोलॉजी को आपने सीख के अगली बार जब विमान फिर आप खुद उसको बनाने की क्षमता की तरफ बढ़ेंगे, ना कि अगली बार फिर खरीदोगे बाहर से। ये इसका आइडिया है। जब आप 36 खरीद रहे हैं तो इसको ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी की बात छोड़िए, इसको असेंबल करने की भी गुंजाइश नहीं है, क्योंकि 36 जहाज़ के पुर्जे वो यहाँ भेज के उसको आप स्क्रू ड्राइवर चलाएं, उसको असेंबल करें, ये भी नामुमकिन है। तो जब टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र नहीं है तो इसकी कीमत बढ़नी क्यों चाहिए? कीमत तो घटनी चाहिए, क्योंकि टेक्नोलॉजी के लिए तो कंपनी चार्ज करेगा कुछ, वो चार्ज नहीं कर रहा तो कीमत घटनी चाहिए। तो ये मेरा मानना है। पर इसके साथ जुड़ा हुआ एक सवाल है कि ये हमने एक काफ़ी, जैसे हम बात कर रहे थे, कॉम्प्लिकेटेड एक डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर एक अपनाया हमने कि हम कैसे ख़रीदेंगे, उसके क्या नियम होते हैं, क्या सिस्टम होता है। उसके तहत हमने जितने फैसले करने थे कर लिए। उसके बाद हम फ़्रांस के साथ बैठ के इसके दाम के बारे में अब बहस चल रही है। मुझे लगता है ये प्रोसीजर में ये ऐसे कभी नहीं होता। आप किसी भी दुकान में अगर जाओगे और दुकानदार को कहोगे कि मैंने ये पसंद कर लिया, अब आप दाम का बताओ, तो वो कि दाम क्यों घटाएगा? जब आपने डिक्लेयर कर ही दिया कि मैं ये ख़रीदने जा रहा हूँ तो क्यों दाम कम करेगा? तो मेरा ये मानना है कि दाम जैसे किसी भी टेंडर में होता है, एक एप्लीकेशन के साथ दाम बहुत महत्वपूर्ण चीज़ होती है। अब कल को यूरो फाइटर कहेगा अगर तुमने कम करवाया इसका या ज़्यादा दे दिया, यूरो फाइटर कहेगा जिस दाम पे वो दे रहा है उससे टेन परसेंट कम मैं देने को तैयार हूँ।
तो फिर सवाल आखिर ये उठता है कि ना तो हमें टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र हो रही है, ऊँचे दामों पे हम ये हवाई जहाज़ खरीद रहे हैं, तो फिर राफ़ाल ही क्यों? और भी हमारे पास कई ऐसे ऑप्शन थे, जैसे आपने यूरो फाइव की बात कही, तो हमने वो क्यों नहीं खरीदा और हम राफ़ाल ही क्यों खरीद रहे हैं?
पहली बात तो यह है कि जैसे मैंने पहले बताया, हमने राफ़ाल को चुना। आ, ये देखते हुए कि कौन से देश, कौन सी कंपनियां, कौन से जहाज़ हमें ऑफ़र कर रहे थे और किसके लिए ऑफ़र कर रहे थे। इसके लिए भी हमारी वायुसेना ने एक लिस्ट प्रचार किया उसका कि हमें इस प्रकार का जहाज़ चाहिए, उसके अंदर इतनी क्षमता होनी चाहिए, इतनी दूर जाए और वापस आए, हवा के अंदर रिफ्यूलिंग हो, इतनी बॉम्ब वो लेके जाए, ये सब इत्यादि हमने एक स्पेसिफिकेशन दिए। जो एप्लीकेशन आए उनमें से हमने चुन के बेस्ट दो को लिए जिसमें हमने ट्रायल किया। तो ऐसा नहीं है हमने फट से ऐसे चुन लिया कि राफ़ाल है, कुछ ट्रायल किए, कुछ किए हमने किया। पर इसमें दो चीज़ें और मेरे ख्याल से हमें मन में रखना चाहिए। वो ये है कि जिस हालात में वायुसेना ने ये महसूस किया ज़रूरत कि हमें एक मीडियम वेट का एयरक्राफ्ट चाहिए और वो भी कुछ मात्रा में, 20-30 नहीं पर 126। वो इसीलिए कहा था कि जैसे हम पहले बात कर रहे थे, भारत के पास आज के दिन में 44 स्क्वाड्रन के बजाय 32 के आसपास स्क्वाड्रन है। मिग भी अब रिटायर होने को आ रहे हैं, तो हमारे पास लड़ाकू विमान की बहुत सख्त कमी है। उसको मन में रखते हुए वायुसेना ने ये रिक्वायरमेंट सामने रखा। रिक्वायरमेंट रखने के बाद अब सात साल हो गए। हमारे फैसले लेने के तरीके भी ऐसे हैं कि हम इतना डिले करते हैं उसमें कि जब तक हम खरीदने को जाते हैं पूरा माहौल ही बदल चुका होता है। पर आज के दिन वो माहौल, एयरक्राफ्ट की कमी हमारे पास, जो हमारे हाथ में है वो भी एयरक्राफ्ट अब रिटायर होने में है। हमारी जो भारत में बनी हुई तेजस वो अभी तक तैयार नहीं है, उसको पाँच छः साल और लगेंगे और वो हल्का विमान है, इसके बराबर का विमान नहीं है। इसके बराबरी के विमान अगर आपको लॉन्ग टर्म दिशा में देखना है, एयरफोर्स ने तय किया कि इसकी ज़रूरत है, नहीं तो हमारे पास रूस से लिया हुआ सुखोई तीस का जो है एस यू थर्टी के एयरक्राफ्ट हैं वो हैं। अगर आपको पैसे की इतनी टाइट थे, आप पैसे नहीं है आपके पास, तेजस का इंतज़ार करना पड़ रहा है, तो सुखोई और ले लेते। मिराज पे बात चल रही थी पहले, उस पे ले लेते। जब तक आपने फैसला लिया, फ़्रांस ने मिराज का जो प्रोडक्शन लाइन है उसी को बंद कर दिया, तो आपके पास वो भी रास्ता बंद हो गया। तो अब मेरे ख्याल से भारत ने अपने आप को एक बहुत ख़राब स्थिति में डाला है और पाया है, जहां हमें जहाज़ की ज़रूरत है पर हम ख़रीद नहीं पा रहे, क्योंकि हमने इतनी देर कर दी है, अब कीमत भी बढ़ गए और हमने अपने तेजस को बनाने में डील दे दी। पर इसमें वायुसेना के दृष्टि से अगर देखा जाए तो मेरे ख्याल से ये एक किस्म से पुरानी जो आदत थी भारत में, हमने जैगुआर ख़रीदे तीस पैंतीस, हमने मिराज ख़रीदे तीस पैंतीस, ये तीस पैंतीस तीस पैंतीस खरीद के ये जो हमने एक वायुसेना को जू माफिक बना कर दिया है। अलग अलग पिंजरों में हमने अलग अलग कोई बीस तीस जहाज़ जैसे अलग अलग जानवर होते हैं जू में, वैसे हमने छिटक दिए। ये एयरफोर्स के लिए ठीक नहीं होता। अब आप सोचिए, फॉरेन फॉरवर्ड बेस है कहीं बॉर्डर पे, उसके पास बेचारे ग्राउंड क्रू जो है वो छः आठ मैकेनिक होते हैं, उसको दस एयरक्राफ्ट को देखना है। एक मिराज भी है और एक जैगुआर भी है और एक फलाना भी है और एक मिग भी है। किस चीज़ चीज़ें के पुर्जे रखेगा, किस चीज़ कितनी चीज़ों पे एक्सपर्टीज़ होगी, क्षमता होगी, अगर झगड़ा हो गया कहीं पे तो क्या-क्या पुर्जे आप इकट्ठे रखोगे। बहुत लॉजिस्टिक्स का नाइटमेयर जिसे कहना चाहिए वो है। मुझे लगता है कि भारत के वायुसेना को तीन चार हवाई जहाज़ चुन के सफिशिएंट मात्रा में वो रखने चाहिए। हमारे तेजस पे हमने बहुत डिले कर दिया, उस पर हम तेज़ी से आगे बढ़ें। एस यू थर्टी का है, उसको हम सुधारें। क्या उसमें कमियाँ हैं? वायुसेना कहती है कि उसमें कुछ कमियाँ हैं, पुर्जे ठीक से टाइम पे नहीं आ रहे। हमारी खुद की प्रोडक्शन हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स में वो ढील में चल रहा है। प्लस हमने आगे जाके अगले 30-40 साल के लिए नई हवाई जहाज़, फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट, उसके बारे में रूस के साथ बात हो रही है। उसके भी बात होते होते अब देखते देखते छः सात साल हो गए। और अगर हम इस प्रकार से डिले करते रहें फिर वही होगा, जब तक वो डील साइन करेंगे तब तक कॉस्ट जो है वो तीन गुना चार गुना हो चुका होगा। मेरा ये मानना है कि बैठ के इस पे तय करके ठीक से करके, और सबसे महत्वपूर्ण बात जहाँ तक मेरी समझ बैठती है, रक्षा के आ, मामले में इस सरकार ने एक मेक इन इंडिया का नारा दिया है।
का प्रोजेक्ट
रक्षा के क्षेत्र में मेक इन इंडिया है कहाँ? जब 126 आपने खरीदना था, कम से कम उसकी असेंबली कर लेते, थोड़ा बहुत टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र कर लेते। अब इसमें 36 में है, कोई मेक इन इंडिया नहीं होगा। इनफैक्ट आधी बहस जो चल रही है दाम को लेके फ़्रांस के साथ, वो ऑफसेट रूल के बारे में है कि कम से कम 30 प्रतिशत या 50 प्रतिशत इसका कीमत भारत के अंदर खर्च होना चाहिए। और जब आप 36 एयरक्राफ्ट खरीद रहे हैं तो भारत के अंदर कैसे खर्च करोगे उसको, किस चीज़ पे करोगे? तो उसकी भी गुंजाइश नहीं है। अगर रक्षा के उत्पादन के क्षेत्र में हमने मेक इन इंडिया नहीं किया, और ये आज की गलती नहीं है, पिछले 50 साल से ये गलती हम कर रहे हैं कि हमने ठीक से उस पर ध्यान नहीं दिया। एक तरफ वो चल रहा है, जितना ध्यान हमने न्यूक्लियर पे दिया, जितना ध्यान हमने स्पेस पे दिया, उतना ध्यान हमने अगर रक्षा के उत्पादन में दिया होता, आज ये नौबत नहीं आती।
जब से मौजूदा सरकार आई है और स्वावलंबन की बात हम जब करते हैं,
पर जब से जी, ये सबसे महत्वपूर्ण बात है, जब से ये सरकार आई है, एक तरफ वो कहते हैं मेक इन इंडिया, पर है उल्टा।
मेक इन इंडिया
मेक इन इंडिया नहीं है, वो फॉरेन कंपनियों को इनवाइट कर रहे हैं कि आप करो, यहाँ बनाओ। अगर कल को वो बना भी दें तो तब भी जानकारी तो उनके पास रहेगी, आपके पास तो नहीं रहेगी, तो फायदा क्या हुआ उसका?
उनके पास, और केवल रक्षा ही नहीं, जैसे न्यूक्लियर के में भी, भी यही हुआ है।
ये तो हर एक चीज़ में, हर एक चीज़ में होगा। न्यूक्लियर में कम से कम आप ये कह सकते हो कि भाई दो न्यूक्लियर प्लांट है, उसकी क्या टेक्नोलॉजी आएगी। यहाँ पे तो आप सौ डेढ़ सौ एयरक्राफ्ट खरीदने की बात कर रहे हैं, इतने करोड़ों का सौदा है, तब भी आप टेक्नोलॉजी को हासिल नहीं कर पा रहे, तो फायदा क्या हुआ?
शुक्रिया रघु समय देख देने के लिए, और आगे भी हम ऐसे मुद्दों पे आपसे चर्चा करते रहेंगे। धन्यवाद।
धन्यवाद।
न्यूज़ क्लिक देखने के लिए धन्यवाद।